ओके, हमारा टॉपिक क्या था? Sign of quadratic expression. अच्छा, sign of quadratic expression से पहले will start that, उसको दो मिनट के लिए होल्ड पे डाल दिया। पहले ये पढ़ते हैं, ये शायद हमने पढ़ाया नहीं अभी तक, ग्राफ ऑफ quadratic expression. ठीक है, graph of quadratic expression. Graph का मतलब तो पता है, जैसे अगर मान लिया मैं बोलूँ y is equals to three x plus two क्या होगा, तो this will be a straight line. तो जो स्ट्रेट लाइन है वो भी एक ग्राफ होता है ये, ठीक है। Straight line is a curve. Curve का मतलब ये नहीं कि ऐसे टेढ़ा मेढ़ा होना चाहिए, straight line is also a curve, इसको भी कर्व बोलते हैं, ठीक है। ये तो यहाँ पे तो ये लीनियर एक्सप्रेशन था तो लाइन आ गया। अगर मान लिया क्वाड्रेटिक हो, राइट हैंड साइड पे x में यहाँ पे इक्वेशन कुछ ऐसे लिखा हो, थ्री एक्स माइनस फोर मान लिया, इस तरह का कुछ एक्सप्रेशन लिखा हो, तो जैसे इस वाले केस में लाइन आया है वैसे इस वाले केस में क्या आएगा, पैराबोला। पैराबोला मतलब ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा मतलब समथिंग लाइक this, ऐसे बनेगा, ठीक है। अच्छा, पैराबोला इस शेप को बोलते हैं, अगर नहीं पता है तो इस शेप को पैराबोला बोलते हैं। जैसे इसको स्ट्रेट लाइन बोलते हैं वैसे ही ये एक दूसरा कर्व हो गया, इसको पैराबोला बोलते हैं। तो जो quadratic expression है हमारा, मतलब we are talking about y is equals to a x square plus b x plus c, ठीक है, उसका जो पैराबोला बनेगा वो हमेशा ही क्या बनेगा, पैराबोला तो जैसे अगर मैं बोलूँ कि ये एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस, तो पैराबोला तो इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। तो हमारे वाले केस में केवल हमारे वाला केस मतलब we are talking about y is equals to a x square plus b x plus c, इसकी बात करें। इस वाले केस में अगर हमने ग्राफ खींचा तो केवल यही दो पॉसिबिलिटी, या तो ऐसे बनेगा या फिर ऐसे बनेगा, और किसी तरीके से नहीं बन सकता। मतलब ऐसा नहीं हो सकता, पैराबोला या तो अपवर्ड होगा, ठीक है, अपवर्ड मतलब ऐसे, ये ओपनिंग अपवर्ड बोलते हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, पैराबोला ओपनिंग अपवर्ड्स, या ठीक है, और या केवल ऐसे भी बोलते हैं पैराबोला अपवर्ड्स। पैराबोला अपवर्ड बनाने का मतलब क्या है, ये ऐसे बना दिया हमने, या फिर हम ऐसे बोलते हैं कि कॉनकेव अपवर्ड्स, ठीक है। ये तो पता ही ना कि जैसे अगर ये है तो ये कॉन्वेक्स साइड होता है और ये कॉनकेव साइड होता है, तो कॉनकेव वाला साइड ऊपर की तरफ है तो कॉनकेव अपवर्ड इसलिए बोल दिया। अगर कॉनकेव अपवर्ड है तो उसको कॉन्वेक्स डाउनवर्ड भी बोल सकते हैं। मतलब अगर हम इधर से देखेंगे तो कॉन्वेक्स है, इसलिए कॉन्वेक्स, सॉरी डाउनवर्ड्स, कोई भी नाम ले सकते हैं इसका। हमारे केस में जो ये है y is equals to a x square plus b x plus c, ये वाला इक्वेशन को करस्पॉन्डिंग हमने ग्राफ बनाया तो वो पैराबोला ऐसे ही बनेगा या फिर नीचे की तरफ बनेगा, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। दिस इज पैराबोला डाउनवर्ड बोल दिया, या फिर पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड बोल दिया, या फिर कॉन्केव डाउनवर्ड बोल दिया, और लास्ट क्या बोला, कॉन्वेक्स अपवर्ड्स। इन चार में से कुछ भी बोल सकते हो। अच्छा, ऐसे कब बनेगा और ऐसे कब बनेगा वो भी डिस्कस करें। तो पहले तो एक बार यहां से हम शुरू करते हैं साइन ऑफ quadratic expression. तो इसको एक मिनट के लिए हमने क्या बोला, होल्ड पे डाल दिया। साइन से पहले क्या करते हैं कि graph of quadratic expressions, graph of quadratic expression, which is say we are talking about y is equals to fx is equals to ax square plus bx plus c, जहाँ पे a zero नहीं है and a b c are constants। ठीक है, तो इसमें पहला केस क्या है, अगर a पॉजिटिव है, मतलब जो x स्क्वायर के साथ नंबर लिखा हुआ है अगर वो पॉजिटिव है तो that will imply parabola upward बनेगा, पक्का है अपवर्ड्स। मतलब जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उसके साथ अगर मान लिया तीन लिखा है तो ये पक्का है कि तीन पॉजिटिव है, इसलिए पैराबोला का शेप ऐसे ही आएगी, ऊपर की तरफ ही आएगी। एंड अगर a नेगेटिव है that will imply parabola downwards, parabola downwards, तो वो ऐसे पैराबोला बनेगा, ये पक्का है। ठीक है, तो अगर मान लिया ऐसे लिखा हो y is equals to minus three x square plus five x plus seven, तो इस टाइप का पैराबोला बनेगा नीचे की तरफ। और अगर मान लिया कुछ ऐसे लिखा हो y is equals to four x square plus three x minus two, तो आगे कोफिशिएंट का साइन भले ही कुछ भी हो, केवल इससे मतलब है। अगर ये फोर पॉजिटिव है, जो ऑफकोर्स पॉजिटिव है, तो इस वाले केस में पैराबोला का शेप ऐसे ही आएगा। ठीक है, ये तो पहला चीज हो गया, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है, कि पैराबोला ऐसे बने चाहे ऐसे बने, कौन डिसाइड करेगा कि ए पॉजिटिव है नेगेटिव। इस वाले केस में ए पॉजिटिव है, इस वाले केस में ए नेगेटिव है। ये जो पॉइंट है ये टर्निंग पॉइंट है जहां पे घूम रहा है पैराबोला, इस वाले केस में ये टर्निंग पॉइंट है। This is called vertex. ये वाला पॉइंट वर्टेक्स है, इस वाले केस में ये वाला पॉइंट वर्टेक्स है, ठीक है। अब अगर हम पैराबोला ड्रॉ करेंगे तो ये तो एक पर्टिकुलर पॉइंट होगा, एक अगर हमने ग्राफ बनाया तो उसके ऊपर एक पर्टिकुलर पॉइंट वर्टेक्स होगा, तो उसका कुछ कोऑर्डिनेट भी होगा, x coordinate and y coordinate. तो उस वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट क्या होता है बेसिकली, वर्टेक्स इसका कोऑर्डिनेट कितना होगा, ये होता है minus b upon two a comma minus d upon four a. मतलब जो पैराबोला जो Quadratic इक्वेशन दे रखा है a x square plus b x plus c, quadratic equation नहीं, मतलब जो इस कर्व का इक्वेशन दे रखा है। एक तो Quadratic इक्वेशन हो गया जिसमें a x square plus b x plus c को जीरो कर दिया, अगर हम जीरो हटा के वाई कर दें तो फिर ये कर्व का इक्वेशन हो गया। कर्व क्या है, पैराबोला, पैराबोला का इक्वेशन हो गया ये, ठीक है। A x square plus b x plus c बराबर जीरो में मैं बोलूँ a x square plus b x plus c बराबर जीरो Quadratic इक्वेशन लिख के मैं बोलूँगा इसका ग्राफ कैसे बनेगा, तो उसका कोई सेंस नहीं है क्योंकि उसमें वाई नहीं है। कभी भी अगर मैं बोल रहा हूँ इसका ग्राफ कैसे बनेगा तो उसमें एक्स भी होना चाहिए और वाई भी होना चाहिए, ठीक है। तो अभी तो हम पैराबोला के इक्वेशन की बात करें which is y is equals to a x square plus b x plus c. इस पैराबोला में एक पॉइंट वर्टेक्स करके होगा जब ग्राफ बनाएंगे, कौन सा पॉइंट है वो टर्निंग पॉइंट या फिर जिसे एक्सट्रीम पॉइंट बोलते हैं, उसका कोऑर्डिनेट ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, minus b upon two a minus d upon four a, ये ठीक है। और ऑफ कोर्स जहां पे डी क्या है, यहाँ पे डी वही है discriminant b square minus four a c, इसी को डी बोलते हैं, ठीक है। ये कहाँ से आ गया वो अभी भूल जाओ फॉर the time being ना, आगे चल के ट्वेल्थ में जब फंक्शन पढ़ोगे तो वहाँ पे ग्राफ डिस्कस होगा, उस टाइम पे शायद समझ में आ जाएगा, या फिर इलेवेंथ में पैराबोला चैप्टर अलग से पढ़ाया जाएगा, उस टाइम पे ये बताया जाएगा कहाँ से आ गए, ठीक है। अभी तो ऐसे ही याद कर लिया इसको। तो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास मान लिया ऐसे दिया जाए, से two x square minus eight x minus three, ये पैराबोला है, तो इसमें अगर मेरे को वर्टेक्स, अच्छा ये वर्टेक्स जो है ये याद करना है ऑफकोर्स, इसको मेमोराइज करना है, इसको you are suppose to memorise, ठीक है। अगर ये पैराबोला मेरे को बनाने के लिए बोला जाए, ठीक है, अभी एक मिनट के लिए एक्सेस वगैरह तो भूल जाओ, बट एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट टू है, वो पॉजिटिव है, तो मेरे को पता है कि पैराबोला ऊपर की तरफ ऐसे बनेगा, अच्छा ये स्मूथ रहता है, ऐसा नहीं है, वेवी नहीं होता पैराबोला, ऐसे ऐसे होगा इस तरह। पैराबोला इस डायरेक्शन में ऐसे इन्फिनिटी तक चला जाएगा, ये ठीक है, ऐसे ही इस वाले डायरेक्शन में भी इन्फिनिटी तक जाएगा इधर की तरफ, ठीक है।